सभी को नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल jj classes mewad में। आज हम हल कर रहे हैं प्रवाह कार्यपुस्तिका हिन्दी कक्षा 6 7 के अंतर्गत aakalan patrak 14, जो कि पेज नंबर 80 पर है। इससे पहले चैनल पर नए हैं तो लाल बटन दबाएं और सब्सक्राइब करें। शुरू करते हैं। दी गई कहानी को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कहानी पढ़ते हैं। आपने तरह तरह के घर देखे होंगे। आप जानते हैं घर में रहने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं। अधिकतर घर अपने इलाकों में पाए जाने वाली चीज़ों से बनाए जाते हैं, जैसे समुद्र के किनारे के घरों में नारियल के पत्ते लगाए जाते हैं, जबकि पहाड़ों के घर पत्थर और स्लेट से बनते हैं। हर इलाके में अलग-अलग तरह के घरों की ज़रूरत होती है, रहती है, क्योंकि हर इलाकों में मौसम अलग है। पहाड़ी इलाकों के घरों में छतें ढलवा बनाई जाती हैं ताकि पानी या बर्फ़ जल्दी नीचे गिर जाए। असम में बांस के डंडों से घर बनाया जाता है। राजस्थान के आदिवासी क्षेत्रों में सरकंडों से चोटीनुमा घर बनाए जाते हैं। कश्मीर में घर झील में तैरते हैं। प्रश्न नंबर देखें पहला, समुद्र इलाकों में कौन-कौन से पेड़ बहुतायत से मिलते हैं? तो ये नारियल के पेड़ इनमें समुद्री इलाकों के आसपास खूब मिलते हैं, यहाँ लिखे नारियल के पेड़। प्रश्न नंबर दो, असम में घर किससे बनाए जाते हैं? तो असम में बांस के डंडों से घर बनाया जाता है। तीन नंबर, पहाड़ों में घर किन किन चीज़ों से बनाए जाते हैं? पत्थर व स्लेट से बनते हैं। प्रश्न नंबर चार, पहाड़ी घरों में, पहाड़ी क्षेत्रों में घरों की छतें ढलवा क्यों बनाई जाती हैं? पानी व बर्फ जल्दी नीचे गिर जाए इसलिए। प्रश्न नंबर पाँच, नीचे दिए गए वाक्य से वाक्य बन, शब्दों से वाक्य बनाएं। चोटीनुमा, चोटीनुमा से बनेगा यह पहाड़ी चोटीनुमा है। झील, झील से बनेगा झील में नावें तैर रही है। समुद्र, समुद्र का जल खारा होता है। पत्थर, पत्थर मकान बनाने में काम आता है। सरकंडे, आदिवासी क्षेत्र में सरकंडे से घर बनाए जाते हैं। अभी स्क्रीन पर आपको एक प्लेलिस्ट दिख रही है, प्लेलिस्ट को ओपन करके भी इन सब के हल आप देख सकते हैं। धन्यवाद।